Myself Doctor Mamta Sharma, Associate Professor Political Science, Government College, Behror. विद्यार्थियों, हम वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स के अंतर्गत Rousseau को पढ़ रहे हैं। पूर्व के वीडियो में हमने Rousseau के कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, तत्पश्चात जनरल will, और आज हम Rousseau में Rousseau के जो लास्ट टॉपिक है उसके अंतर्गत Rousseau Rousseau's compared with Hobbes पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि किस तरह से Rousseau, Hobbes और लॉक के सामाजिक समझौते के अंतर्गत किस तरह से अंतर था और किस तरह से इनका कंपैरिजन किया गया है। तो सबसे पहले हम करेंगे Rousseau कंपैरिजन विथ Hobbes के अंतर्गत। कई बार ये कोटेशन देके क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है कि Rousseau का प्रभु सत्ताधारी Hobbes का लेवियाथन है जिसका शीर्ष काट दिया गया है। Rousseau general will is Hobbes Leviathan with its head chopped off. इस पर कई बार क्वेश्चन आता है तो इसके बारे में हम समझेंगे। इसके अंतर्गत हमने देखा है कि समझौतावादी विचारकों में Hobbes, लॉक और Rousseau के नाम उल्लेखनीय है। इन्हें राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में सामाजिक समझौता सिद्धांत की नवीन परंपरा को विधिवत जन्म देने और विकसित करने का श्रेय प्राप्त है। यद्यपि सामाजिक समझौते के विचार का वर्णन प्राचीन तथा मध्ययुगीन विचारकों के द्वारा किया गया था, लेकिन इसे एक सिद्धांत की तरह तार्किक रूप से प्रतिपादन करने का श्रेय Hobbes, लॉक और Rousseau को ही प्राप्त है। Hobbes ने अपने सामाजिक समझौता सिद्धांत संबंधी विचारों में के माध्यम से संप्रभुता के जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया उसे निरंकुश प्रभुसत्ता या एब्सोल्यूटिज्म कहा जाता है। इसके विपरीत लॉक ने सीमित प्रभुसत्ता जिसे लिमिटेड सॉवरेनिटी कहा गया है और Rousseau जिसने जन प्रभुसत्ता जिसे पॉपुलर सॉवरेनिटी का प्रतिपादन किया है। ऐसा कहा जाता है कि Hobbes के निरंकुश प्रभुसत्ता और Rousseau की जन संप्रभुता की विशेषताएं लगभग समान है। ऐसी स्थिति में Hobbes की भांति Rousseau के राजदर्शन में भी निरंकुशतावाद के तत्व दृष्टिगोचर होते हैं। तत्पश्चात हम देखेंगे कि Hobbes का लेवियाथन और एब्सोल्यूटिज्म इन Hobbes, इसके अंतर्गत Hobbes ने अपनी प्रसिद्ध ग्रंथ लेवियाथन में अपने सामाजिक समझौता संबंधी सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इस पुस्तक का प्रकाशन 1651 में हुआ। बाइबल के कथानुसार यह एक एक समुद्री राक्षस है, किंतु Hobbes इसका प्रयोग प्राकृतिक दशा की अराजकता और मत्स्य न्याय का अंत करने की दृष्टि से मनुष्य द्वारा किए गए समझौते से उत्पन्न होने वाली संपूर्ण प्रभुसत्ता संपन्न राजशक्ति के लिए करता है। अपनी पुस्तक लेवियाथन में Hobbes राज्य का अध्ययन मानव स्वभाव के विश्लेषण से आरंभ करता है। वह मनुष्य को एक स्वार्थी और भयग्रस्त प्राणी के रूप में देखता है, जो सदा अपने स्वयं के हित के लिए ही लगा रहता है और अपने स्वार्थ के लिए वह निरंतर लड़ाई झगड़ा करता है। अतः इस तरह से ये तीन, ये जो संघर्ष है, तीन कारणों से चलता है, प्रतिद्वंदता, भय और कीर्ति की लालसा। प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक नियम विद्यमान थे, किंतु बाध्यकारी शक्ति के अभाव में सभी व्यक्तियों द्वारा उनका पालन नहीं किया जाता था। अतः एक ऐसी संस्था की आवश्यकता थी जो शक्ति के आधार पर सभी व्यक्तियों को शांति रखने के लिए बाध्य कर सके। संक्षेप में Hobbes की प्रभुसत्ता की विशेषता है अपरिमिता, निरपेक्षता, असीमितता आदि। अतः Hobbes का लेवियाथन अथवा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शासक पूर्णतः निरंकुश था और उसका आदर्श ही कानून है। इस तरह से हम देखेंगे कि Rousseau के जो Hobbes की जो लेवियाथन है उसमें किस तरह से निरंकुशतावाद के तत्व थे। तत्पश्चात हम देखेंगे Rousseau general will is Hobbes Leviathan with its head chopped off, कि Rousseau का प्रभु सत्ताधारी Hobbes का शीश विहीन लेवियाथन। इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि Hobbes और Rousseau की संप्रभुता संबंधी धारणाओं में क्या समानताएं थी। जैसा कि आपको पूर्व के वीडियोस में भी बताया था कि Hobbes तथा Rousseau के प्रभुसत्ता संबंधी विचार बहुत कुछ सीमा तक एक से हैं। सामान्य इच्छा के लक्षण तो Rousseau ने बताए हैं, वे लगभग वैसे ही है जिनका वर्णन Hobbes ने अपने संप्रभु में किया है। अंतर केवल यह है कि Hobbes का संप्रभु एक मानव देव और संप्रभु का निवास सामान्य इच्छा में बनता है। इसलिए वान का यह कथन ठीक है, यदि Hobbes के मानव देव, जिसे हम लेवियाथन कहते हैं, का शीश काट दिया जाए तो Rousseau की सामान्य इच्छा ही होगी। अतः Hobbes और Rousseau की प्रभु सत्ताधारी की समानताएं इस प्रकार है। नंबर वन, Hobbes के भांति Rousseau भी राज्य को निरंकुश मानता है। नंबर दो, Hobbes के लेवियाथन की भांति Rousseau की सामान्य इच्छा सर्वोच्च और संप्रभु है।
थर्डली, Hobbes के लेवियाथन की भांति सामान्य इच्छा अखंड है और संगठित इकाई है और लेवियाथन की भांति सामान्य इच्छा सदैव न्याय संगत है और उचित है। इस दृष्टि से तो Rousseau का संप्रभु Hobbes से भी अधिक समानता होने के बावजूद भी निरंकुश है। अतः Hobbes राज्य को असीमित शक्ति प्रदान करते हुए व्यक्ति की आत्मरक्षा के अधिकार के हित में राज्य का विरोध करने के लिए स्वतंत्र छोड़ देता है, लेकिन Rousseau किसी भी स्थिति में व्यक्ति को राज्य का का विरोध करने का अधिकार प्रदान नहीं करता है। उसकी दृष्टि में सामान्य इच्छा व्यक्तियों की आदर्श शिक्षाओं का प्रतिनिधित्व करती है। तत्पश्चात हम देखेंगे Hobbes और Rousseau के निरंकुशतावादी चिंतन में क्या अंतर है। Hobbes और Rousseau के निरंकुशतावादी चिंतन में निम्नलिखित अंतर देखने को मिलता है। नंबर वन, Hobbes के समझौते में एक यांत्रिक राज्य की स्थापना होती है और इस जबकि Rousseau के समझौते में एक आंगिक राज्य की। सेकेंडली, हमने देखा Hobbes का राज्य केवल शक्ति पर आधारित है, जबकि Rousseau का राज्य न्याय और नैतिकता पर। थर्डली, Hobbes का संप्रभु एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों का समूह होता है, जबकि Rousseau का समस्त जन समुदाय। फोर्थली, Hobbes का संप्रभु विधि निर्माता, कार्यपालक और न्यायाधीश सभी स्वयं होता है, परंतु Rousseau को का संप्रभु सिर्फ विधि निर्माता ही होता है। संक्षेप में Hobbes और Rousseau दोनों की संविदा के अंतर्गत यद्यपि व्यक्ति अपनी संपूर्ण शक्तियों का समर्पण करते हैं, लेकिन अंतर यह है कि Rousseau इस समर्पण के बाद भी व्यक्ति की स्वतंत्रता को अक्षुण्ण रखता है। Hobbes की संविदा के अंतर्गत व्यक्ति की स्वतंत्रता समाप्त हो जाती है। अतः Rousseau को का राज्य भी निरंकुशता की दृष्टि से Hobbes जैसा ही है, किंतु जहाँ Hobbes की निरंकुशता प्रभुसत्ता संपन्न राजा को स्वेच्छाचारिता का पोषण करती है, वह Rousseau की सामान्य इच्छा को प्रभुसत्ता का सिद्धांत जन जनता की प्रभुसत्ता का प्रतीक होती है। इस तरह से हम देखते हैं कि Rousseau के और Hobbes के दोनों के विचारों में समानताएं होते हुए संप्रभुता के संबंध में बहुत कुछ अंतर देखने को हमें मिलता है। तत्पश्चात हम देखेंगे कि राजनीति दर्शन के अंतर्गत Rousseau की विचारधारा की बहुत अधिक आलोचना रही है और यह बहुत अधिक आलोचना का विषय रहा है।
इसके अंतर्गत Rousseau का दर्शन उनके पाठकों के लिए एक पहेली है। एक और तो उसे महान दार्शनिक समझा जाता है, जिसके राज्य के स्वरूप के विषय में ज्ञान अन्य किसी भी विचारक की अपेक्षा अधिक था तो दूसरी ओर मिथ्याचारी विश्लेषणों से पुकारा गया। अतः लेमीटर के अनुसार उनकी पुस्तक में असंगतियों की भरमार है। अतः Rousseau की विचारधारा में प्रमुख रूप से निम्न दोष पाए जाते हैं। नंबर वन, उनकी विचारधारा में असंगतियाँ एवं विरोधाभास है। आलोचकों का यह मानना है कि Rousseau की विचारधारा असंगति और विरोधाभास से भरी पड़ी है। वह अपने सामाजिक समझौते का आरंभ व्यक्ति के अधिकारों पर बल देने वाले व्यक्तिवाद से करता है, किंतु इसकी समाप्ति व्यक्ति पर प्रभुत्व रखने वाले निरंकुश और समष्टिवादी विचारधारा के साथ करता है। सेकेंडली, निरंकुशतावाद का समर्थक। Rousseau दार्शनिक आधार पर निरंकुशतावाद का समर्थक बन गया है। उसने असीमित, अविभाज्य एवं अनियंत्रित संप्रभुता का प्रतिपादन किया है। उसने राज्य को ही अधिकार का सृष्टा बतलाया है। उसने कहा है कि जो व्यक्ति सामान्य इच्छा का पालन नहीं करेगा, उसे सारा समाज आज्ञा पालन के लिए मजबूर करेगा और इसका अर्थ यह है कि उसे स्वतंत्र होने के लिए मजबूर किया जाएगा और यह यह स्थिति Rousseau के दर्शन में स्वतंत्रता की दुविधा के नाम से जानी जाती है। थर्डली, मानव स्वभाव संबंधी आदर्शात्मक विचार। Rousseau का मानव स्वभाव संबंधी विचार काल्पनिक व आदर्शात्मक है। वह मनुष्य को भला, शांत मानता है, जबकि मनुष्य के स्वभाव में अच्छाई व बुराई दोनों पाई जाती है। फोर्थली, बुद्धिवाद और प्रगति का विरोधी। Rousseau बुद्धिवाद, विज्ञान और कला के विरोधी है। भावुकतावाद के प्रति अत्यधिक विश्वास रखने के कारण वह यह मानता था कि जीवन यापन विवेक के अनुसार नहीं बल्कि भावना के अनुसार किया जाना चाहिए। उनकी अपील भावनाओं की अपील थी, तर्क की अपील नहीं। उनकी यह मान्यता थी कि विवेक, कला और विज्ञान ने मनुष्य का पतन कर दिया है, इसलिए उसका कल्याण तभी संभव है जबकि वह इनसे मुक्त होकर पुनः प्रकृति की ओर लौटे। इस तरह से हम देखते हैं कि अरस्तु की उपरोक्त आधारों पर आलोचना की गई है, लेकिन राजनीतिक विचारों के इतिहास में Rousseau का नाम अमर रहा है। वह एक आम आदमी का का मतलब भावुक दार्शनिक था। उसे क्रांति का अग्रदूत तथा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का मसीहा कहा जाता है। लेकिन Rousseau के राजदर्शन के आलोचना होने के पश्चात भी Rousseau के राजदर्शन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा है।
उन्होंने अपने महत्व के अंतर्गत सामान्य इच्छा संबंधी विचारों का प्रतिपादन किया और इस संबंध में डैनिंग ने कहा है कि इन विचारों के द्वारा Rousseau ने राष्ट्र राज्य संबंधी विचारों पर बल दिया। सेकेंडली, उनके इम्पोर्टेंस में हमने देखा कि उन्होंने लोकप्रिय संप्रभुता की धारणा का प्रतिपादन किया गया, उनके द्वारा किया गया। Rousseau ने बताया कि राजनीतिक संस्था का स्वरूप कुछ भी हो, उसे जनता की संप्रभुता एक तथ्य है। उन्होंने कहा है कि प्रभुसत्ता जनता की सामान्य इच्छा में निहित है। सरकार सर्वोच्च सत्ता रखने वाली जनता की सेवक मात्र है और जनवाणी देववाणी है और शासन का आधार जनता की सहमति है। थर्डली, राष्ट्रवाद का उद्घोषक। Rousseau यद्यपि राष्ट्रवाद का समर्थक नहीं था, किंतु समूह की एकता और दृढ़ता की भावनाओं पर बल देकर उन्होंने राष्ट्रभक्ति का एक आदर्श रूप प्रदान किया। फोर्थली, उन्होंने अपने दर्शन के अंतर्गत राष्ट्रवाद का उद्घोषक, उद्घोषता का परिचय दिया। Rousseau यद्यपि राष्ट्रवाद का समर्थक नहीं था, किंतु समूह की एकता और दृढ़ता की भावनाओं पर बल देकर उन्होंने राष्ट्रभक्ति को एक आदर्श रूप प्रदान किया। संक्षेप में, Rousseau स्वतंत्रता तथा समानता का पुजारी था, मगर व्यक्ति को राज्य के खिलाफ अधिकार न दे सका। वह सामान्य हित तथा सामान्य इच्छा का असाधारण दार्शनिक था। उसने लौकिक प्रभुत्व का सिद्धांत दिया और सामान्य हित को व्यक्तिगत हित से महत्वपूर्ण बताया और प्रत्यक्ष प्रजातंत्र का समर्थन किया। इससे से हम देखेंगे कि Rousseau के प्रभाव की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि उसके दर्शन में आधुनिक काल का भी सभी सभी विचारधाराएँ जिसके अंतर्गत समाजवाद, अधिनायकवाद और व्यक्तिवाद सभी के बीच देखने को मिलते हैं और Rousseau का उद्देश्य सत्ता और स्वतंत्रता का तालमेल स्थापित करना था। तत्पश्चात हम देखेंगे elements of individualism, absolutism, socialism and democracy in Rousseau's political philosophy कि Rousseau के दर्शन में हमें व्यक्तिवाद, निरंकुशतावाद, समाजवाद और लोकतंत्र किन किन रूपों में देखने को मिला। व्यक्तिवाद के रूप में अगर हम देखते हैं तो Rousseau के दर्शन में व्यक्तिवाद के बीज दिखलाई देते हैं। इस संबंध में वेपर ने कहा है कि वह अति व्यक्तिवादी है। समस्त व्यक्तिवादियों में आधुनिक और महानतम व्यक्तिवादी है। उसने स्वतंत्रता और समानता को मनुष्य का स्वाभाविक सद्गुण माना है और उनके सिद्धांत में व्यक्ति की स्वतंत्रता लॉक से भी अधिक महत्वपूर्ण है। सेकेंडली, Rousseau के राजदर्शन में निरंकुशतावाद। Rousseau के दर्शन में निरंकुशतावाद के तत्व भी मौजूद है। Rousseau के अनुसार संप्रभुता सामान्य इच्छा की कार्यान्विति है। सामान्य इच्छा को संप्रभु मानने का आधार सामाजिक समझौता ही है।
Rousseau के सामाजिक समझौतों में निरंकुशतावाद का एक प्रमुख तत्व यह भी है कि समझौते में व्यक्ति अपनी समस्त शक्तियों का समर्पण कर देता है और समझौते के परिणाम स्वरूप उत्पन्न सामान्य इच्छा पूर्ण तथा निरंकुश है। थर्डली, Rousseau के राजदर्शन में हमें लोकतंत्र का उसको अग्रदूत माना गया है। अतः Rousseau को लोकतंत्र का पुजारी माना जाता है। उन्होंने जनता की प्रभुसत्ता के विचार को फ्रेंच राज्य क्रांति के माध्यम से आधुनिक काल का सबसे प्रभावशाली विचार बनाया। उनके मतानुसार सर्वोच्च शक्ति जनता में निहित रहती है और सामान्य इच्छा जनता की इच्छा का, की ही अभिव्यक्ति है और ये इच्छा सदैव जनता के सामान्य हित के पोषण और वृद्धि के लिए प्रयत्नशील रहती है। इसी के अंतर्गत Rousseau के दर्शन में हमें समाजवाद भी देखने को मिलता है। समाजवाद व्यक्ति की व्यक्ति की अपेक्षा समाज को अधिक महत्व देता है। अतः Rousseau की सामान्य इच्छा भी व्यक्ति के हित की अपेक्षा समाज के हित को अधिक महत्व देती है। Rousseau ने समानता पर काफ़ी अधिक बल दिया है और उनकी यह दृढ़ मान्यता है कि समानता के अभाव में स्वतंत्रता कभी नहीं टिक सकेगी और वह आर्थिक विषमता को समाप्त करना चाहता है, जिसके अंतर्गत उन्होंने निजी संपत्ति पर प्रबल प्रहार किए हैं। इस तरह से हम देखेंगे कि Rousseau ने अपने समझौते सिद्धांत के अंतर्गत सभी बिंदुओं को बताया है और उन्होंने अपने समझौते के माध्यम से ही हमें सामान्य इच्छा और आज के संदर्भ में Rousseau ने जो जो विचार इसके अंतर्गत बतलाए, वो सब हमें इनकी इन थियरी में देखने को मिले। इस तरह से हमने Rousseau को अच्छी तरह से देखा, उनके हर विचारों को समझा। आज के वीडियो में हमने Rousseau को पूर्ण पूर्ण कर लिया है और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट थिंकर के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।